सो गाइस आजकल आपको बहुत सारी मोटरसाइकिल्स में Hubless Disk देखने को मिलती है। अब Hubless Disk क्या होती है, उसका क्या फ़ायदा है, मैं आपको बताता हूँ। सो ये है new K T M R C two hundred और यहाँ पे आपको फ्रंट में ये Hubless Disk मिलती है। हबलेस मतलब ये आपके हब से कनेक्टेड नहीं है, सेंटर में ये जो हब है ना उससे ये कनेक्टेड नहीं है, ये डायरेक्टली आपके अलॉय से कनेक्टेड है। अब इसकी वजह से यहाँ पे आपको दो एडवांटेजेस मिलते हैं। सबसे पहले कम अनस्प्रंग मास, यहाँ पे जो एडिशनल चीज़ें होती थी ना वो अब यहाँ पे है नहीं, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको कम अनस्प्रंग मास मिलता है, जिसकी वजह से आपको बेटर ब्रेकिंग, बेटर हैंडलिंग, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। सेकेंडली, यहाँ पे आपको ज़्यादा बेटर हीट डिसिपेशन मिलता है, बिकॉज यहाँ पे कोई भी एडिशनल मटीरियल नहीं है जो कि अननेसेसरली हीट अप हो रहा है। तो यहाँ पे कम मटीरियल है और ज़्यादा बेटर आपको यहाँ पे सरफेस एरिया मिलता है, जिसकी वजह से ज़्यादा बेटर यहाँ पे एयर पास होती है और उसकी वजह से यहाँ पे आपको ज़्यादा बेटर हीट डिसिपेशन मिलता है, which in turn gives you better braking, more consistent braking.